है अहां है नो फिल्मनिंग स्ट्रेंट्स देखेंग पिछल्स में हमने यह ने ने आपके बारे मंपड़ लिया था नौ विलेशन विट्वेट पॉर्क and angular momentum relation between torque and angular momentum हम एक formula जानते है कि N equal to क्या होता है R cross P होता है यह हमने कल पढ़ लिया था angular momentum equal to क्या होता है R cross P अब इसमें हम क्या कर रहे है इसको differentiate कर रहे है differentiate both side with respect to time time T time T के respect में हमने इसको differentiate कर दिया देखिए इसको हम लिशकते हैं D L Y D T equal to D Y D T R cross P दोनों साइड differentiation कर दिया ठीक है तो D L Y D T equal to देखिए इसको first function मानते हैं इसको second function मानते हैं तो first function as it is cross differentiation of second function plus second function as it is cross differentiation of first function क्या है? अब हमें पता है F equal to क्या होता है D P by D T तो यानि यहां पर हम अगर वेक्टर लगा लें तो D L Y D T equal to क्या हो जाएगा? R cross यह F हो जाएगा plus यह P cross देखिए D L Y D T position का differentiation time के respect में क्या देता है? velocity देता है this is P cross V किर रहे? और देखिए P का एक formula और भी होता है mass into velocity देखिए D L Y D T equal to R cross F plus P को लिख सकते है M V cross V देखिए किसी भी वेक्टर का किसी अपने same vector के साथ cross product क्या होता है? 0 जैसे एक velocity vector है यह दूसरा velocity vector भी V यह दे रखा है तो दोनों सेम है दोनों का magnitude सेम है दोनों का direction सेम है तो V cross V equal to क्या होगा? mod V mod V into sin theta n cap और theta न दोनों के बीच का क्या है students? 0 है तो V V into sin 0 n cap कितना जैता है result? 0 इसका मतलब यह पूरे result क्या जाएगा? यह 0 हो जाएगा तो torque यानि D L Y D T equal to क्या है हमार पास? R cross F और R cross F इसके बराब होता है torque के बराब होता है इसका मतलब D L Y D T हमारे पास क्या आगया? torque क्या ने? ओके दीकि यहाँ समने क्या सीखा? जैसे rate of change of linear momentum gives force इसी तरह rate of change of angular momentum gives torque ठीक है? rate of change of angular momentum gives torque तो एंग्लो ममेंटम का change हमें क्या देता है? वो देता है torque ठीक है? तो समझ में आ रहा है? तो torque कि इतना हो आ गया? D L Y D T समझ में आ रहा है? पर नोट करिए इसका रहा है है- और दे कनauen रहा है है चीघय उन्ग paid अदे कनसरवेशिन अब एंगुलर मोमेंटम देखिए अब क्या हुए देखिए टॉर्क एकोल टू क्या है माल पास दील बाई डीटी अब इफ नेट टॉर्क नेट नेट टॉर्क अब इफ नेट टॉर्क एक्टिंग ओन देखिए इस जीरो अगर सिस्टम पर लगने वाला नेट टॉर्क जीरो इसका मतलब नेट टॉर्क एकोल टू जीरो हो गया तो डील बाई डीटी क्या हो गया जीरो और डील बाई डीटी अगर जीरो हो गया यानि किसी का डिफ्रेंशेशन अगर जीरो है तो इसका मतलब वो टम क्या है कॉंस्टेंट है इसका मतलब एल इनिशल इकोल टू क्या हो जाएगा है यही कंजर्वेशन ओफ लियर अगर किसी भी बॉडी पर लगने वाला नेट टॉर्क जीरो हो अगर वो रोटेट नहीं कर रही हो तो इसकेस में उसका एंगलो मेंटम क्या होगा इसका होगा इसमें द्यान रखेगा सिस्टम की बात हो रही है कि उसके बाद देखिए इसमें बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है कि एक प्लिब्रियम और रिजिड़ हो कि बडी अब देखिए अब कि बढर आप रेजिड़बाडी में क्या होता है देखिए ड्रैसलेश्थ उच्चरम मोशन में क्या होता था अगर किसी औभिप्याट पे लगने वाला नयट फॉर्व्च्ट जीरो हो तो वह बडी क्या कहला थी ट्रासलेश्थ और ब्र आकिक वाड़ी पेल्फ़ एक मुधिन और फॉर्स लके में जीड्रोघ और ओना इस जीड्रोघ फोजी तो रिजिड्वीध में है तो इसका मतलब यह होता है कि उसलने अन्हेंढ इसलना चीए और उस पर लगने वारा नेट फोर्स भी जीरो होना चीए तो हम क्या बोलेंगे कि वो रिजट बॉड़ी कंप्लीट इक्किलिब्रियम में है तो में आरे बाद तो रिजट बॉड़ी का समय समझना होगा तो हमें इसमें दोनों आसपेक्स देखने होगे फोर्स का कि कोई रिजट बॉड़ी थीकें और इस रिजट बॉड़ी पे फोर्स यस लगने है याफ 3 लग लग रहा है इदर से एक स्वत खूर लग अब टुशों इदर से एक ब्लग रहा है तो नेट फोर्स जो होगा वह जाएगा एक एक o n फान मष्टemics से ऐटीण का टू प्लस एफ त्री अप टू से ओन एक यह हो गया अब अगर यह बॉडी टांसलेशनल एकलिब्रियम का मतलब होता है net force 0 तो net force उस पर क्या हो गया 0 इसका मतलब F1 प्लस F2 अप्टू 101 FN इक्वल टू क्या होगा 0 यानि अगर body translation लिक भी हमें है तो body पर लगने वारे net force का sum क्या होगा 0 के बराबर हो जायागा ठीक है तो देखें अब यह force जो है vector लिए है तो force एक direction में तो होगा नहीं x में भी होगा y में भी होगा z में भी होगा तो इसके हम component लिख लेते हैं तो इसका मतलब यह होगया कि summation force in x direction equal to 0 summation force का y direction equal to 0 और summation force का z direction is equal to 0 देखें इस statement को हम कैसे लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं कि F1 force का component x direction में plus f2 force का component x direction में plus f3 force component x direction में up to so on fn force का component x direction में equal to kya होगा 0, तो summation fx का मतलब यह होगया, च्छिक है now summation fy का मतलब क्या होगा देखो summation fy का मतलब हुआ की तो यह तो यह बराबर हम क्या लिख सेते हैं, summation F1 X equal to 0 summation F1 sorry summation F I X equal to 0 summation F I Y equal to 0 F1 Y plus F2 Y plus F3 Y up to so on F N Y equal to 0 Y direction में जितने भी forces के component होंगे उनका सम बराबर क्या हो जाएगा 0 इसी तर है summation F I Z equal to 0 equal to हो जाएगा summation F1 Z plus F2 Z plus F3 Z up to so on F N Z equal to क्या हो जाएगा 0 ठीक है तो कोई body अगर translation equilibrium में है इसका मतलब उस पे लगने वाला net force 0 होगा अब वो X direction में net force 0 होना चाहिए Y direction में net force 0 होना चाहिए और Z direction में net force 0 होना चाहिए तो वो body क्या कहलाएगी translational equilibrium में के लिए रहे ओके तो इसी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं अब देखिए F net को क्या नहीं सितने है D P net divide by D T equal to क्या हो गए F1 plus F2 plus F3 up to 7 FN अगर D P net by D T equal to क्या हो जाए 0 क्योंकि net force तो 0 होने वाला है इसका मतलब net momentum of the system क्या रहेगा constant हो जाए क्योंकि किसी का differentiation अगर 0 है तो उसका net momentum क्या हो जाएगा constant हो जाएगा इसका मतलब P initial क्या हो जाएगा P final क्यों हो जाएगा समझ में आ रहा है तो ये condition rigid body की equilibrium की क्योंसी होई ये translational condition थी क्या थी ये translational translational equilibrium क्या हो जाएगा हो जाएगा जीरो हो जाएगा ठीक है नाव अब हम चलते हैं इसके rotational equilibrium पर ये रोटेस्टर इकिवियम का मतला होता है इसके नेट टॉर्क इक्वल टू जीरो ठीक है इसका मतलब पैरा टॉर्क दूसरा टॉर्क तीसरा टॉर्क ब्टोस्वान नेट टॉर्क नेट टॉर्क आ गया टॉर्क ब्राबर क्या हो जाएगा जीरो हो गया तो टी वन प्लस टू टू जक्वान टॉर्क जीरो एक रहेसा होगा इसका मतला टॉर्क कि एन ग्लोग वाइस है इक विक वोड़ टू तॉट तॉर्क और एंटी तूब वाइस है अगला वाइस में लगने वाद टॉर्क एक वाइस है को अधिक मेलेगा टॉर्क मतलब कोई अपजेक्ट को आपको ऐसे घुमा रहा है और उतना ही वह यह अधर घुमे तो मिला जुल राके दोनों को वह जाता है जीरोगा सुमाज हो इन क्लावाइस इक्वल्ट नेट टॉर्किंग एनक्लागवाइस उने सिस्टम पर लगने वाला क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा क्या रहा अब दिखिए नेट टर्क तो फ़रम्ला इंस के बाद नेको को विफटे लगने इक्वाल्टू क्या हो जाए जीरो हो जाए तो इसका मतलब यह हुआ अगर कोई बॉडी रोटेशनल इक्रीडियम में है तो इसका डिने मुमेंट एंगुलर मोमेंटम क्या रहता है। रहता है और ईवकर कोई बॉडि रोटेशनेल में है तो उसमें लगने वाला एंट जितने भी एंटी क्लोगवाइश टोट उस्पने यह उस्म ना यह लगने। तो अटी इंट ग्लोगवाइस टॉर्क नेट ग्लोगवाइस टॉर्क तो वो कंडिशन जो देओ रोकिलूब्यम तो देखे हैं तो हमने knew परहा बड़ा बाड़ी का है अब हम देखते हैं इसका पार्शल इक्लूबियम पार्शल इक्लूबियम ऑफ रिजिड बॉड़ी देखें एक बॉड़ी है एक रॉड माल लेते हैं ठीक है यह रॉड है यहां पर हींज रही है सिर्वाशी इस पेक फॉसी कले सिट उन्हार, एक फॉर्स के फिरलर लाइब रॉड आगर यह प्रॉड गोमेगा भी तो इस पोइंट के वा रोट यस पेक् स्वेग फॉसी दाल एगला इस रोड नोट इन ट्रांसलेशनल इक्लिब्रियूम इसका मतब यह रोड ट्रांसलेशनल इक्लिब्रियूम में नहीं है ठीक है अब यह जो हिंज था यह बिल्कुम मिटल पे था अगर मानों रोड का पूरा लेंथ यह था अब नेट फोर्स तो सिस्टम पर आ गया इसका मतलब यह बोड़ी ट्रांसलेशनल इक्लिब्रियूम में नहीं है अब रोटेशन इक्लिब्रियूम में चेक करना चाहते हैं अब देखें इसके बाद रोडेट करेगा यहां पर फोर्स लग रहा है तो आर वेक्टर बन इसले डारेटेक्शन आर क्रोस एफ तो आर से फ के तरफ है ना यह देखें आर से फ के तरफ इस तरह है इस प्रक का टोक इन हejन नहींद होड़ा ओ क्लोक वाईस और यह वारा-टोर्ब जा- naught बनाद बनाया तो क्या आगया आर क्लोसे क्या seguinte है तो इसका सारी यहां और ह है यह टॉर्क प्रोड वाइस हो लग रहा है इस पे एंटी क्लोड वाइस तो टॉर्क एन क्लोड़ वाइस कि प्रोड़ वायस कितना आ रहा है कि लॉज़ वाइस टॉज़ करा है हमारे पास F into R into sine 90 degree क्योंकि F इदार है R इदार है 90 degree angle ले तो ये कितना आ गया R F तो टॉर्किंग clockwise ठीक है Now टॉर्किंग anti clockwise that is टॉर्किंग anti clockwise तो देखिए R इदार F इदार है anti clockwise तो उसका भी same angle 90 degree आ रहे दिखिए यहां पर तो क्या जाएगा FR sign 90 degree कितना हो गया R अब एक नेट टॉर्क लिखना है मुझे तो नेट टॉर्किंग clockwise प्लस टॉर्किंग anti clockwise एक बात का आप दियान रखना अगर आप clockwise को positive लेते हो तो anti clockwise को आप क्या लेना पड़ेगा negative लेना पड़ेगा तो नेट टॉर्किंग कितना हो गया 0 इसका मतलब यह body इकिलिब्रियम में है यह body rotational equilibrium में है बट यह body कौस equilibrium में नहीं है translational equilibrium में नहीं है तो इसलिए हम उसको बूलते है partial equilibrium of rigid इकिलिब्रियम में मतलब यह होता है कि body इन दोनों में से किसी भी एक होगा या तो ट्रॉटेशनल में नहीं होगा अगर रोटेशनल equilibrium में होगा तो तो अयसा जो बाइड बॉडी का जो इकिलिब्रियम कहलाता है बूग्य कराता है वह चलता है partial equilibrium के लिए रहे तो पार्शल equilibrium का मतला सुन रहे तो दोनों तरह में से दोनों equilibrium में से एक equilibrium इसमें possible होगा के लिए रहे ओके नोट कर गए इसको कर-दिए खुझ पीजुच मैं पार्शच कर दे या थाbी का इस प्रम थाह yo the this make point death if a body is in translational एक्लिब्रियम देन एनी पॉइंट ओन दा बाड़ी एस ट्रेटेड टो बी एस हिंजड ठीक है अगर बॉड़ी ट्रास्टिशनल एक्लिब्रियम में है तो बॉड़ी के किसी भी पॉइंट को हम एक किस की तरह है एक हींज की तरह कर सकते हैं कंडिशन क्या वर कि वह बॉड़ी कि इस वह होगा वह्यांस लिए मांससकते हैं अवरे पॉइंटोर और का वैल्यों करता आने वाला है सेमकर बाने वाला है और Okay, then, that means, at every point, that is, torque at any point on body Remains, same, मताब, body का torque किसी भी, point के about क्या आने वाला है, same आने वाले देखे, कैसे, इसमाने देख, body लिए हमने, यह rod है, L length का rod है, रोट का length कितना है, L है, हमने देखे, force इस पैसल लगाया, और इस पेक, force ऐसा लगाया, लग रहा है और फोररार लग रहा है और फैस्फ फोर सी लग रहा है तो यह क्या हो गया सबढ़ने तरहां ज면 दिखेंगे सब्सवर्ण हरु सब्सक्राइब है जिए इसकर मतलब विया आध डाइस भर मतल्य स्वर्ण का सै बाड़ी जेन टांस्वलेशनल इसका मदभभ बोlet किस में आ गया है दो ने ले लिताओं यह यह क्या है फिर कि यह डिस्टन्स किना है लगा टू और यह डिस्टन्स के हाएं लगा टो टोर्क पॉइंट ए तो टॉइंट पॉइंट ले निकाले तो दिखिए अगर जिसकी पॉइंट के आगा बाउट अगर हम बढ़ा हैं अगर वह सी पॉइंट से जाए तो उसका जूरम वहना जाता है कि समझ मारी बात क्योंकि जैसे माल लीजिए अभी हिंज है अभी रवाड हमने कल बढ़ा था हमने एक फोर्स लगाया इस फोर्स को पीछे बढ़ाया तो को हिंज पॉइंट से जा रहा है तो उसका टॉप जूरे माले तो यह एक फोर्स इस पे लगड़ा होता है कर था बना देंगे बाएकित्रफ कि यह क्यों दिघ्री के डेंस कितना हो गया लोग यह लेंथ कितना है तो टॉर्क ना जाएगा टॉर्क डारेक्षिटन यह जाएगा लेंथ हो गया हमार बास फोर्स हो गया फ लेंज हो गया इल कोसी डाइड्यक्शन आगे इसमें क्लॉकवाइस किलै स क्यों सी कि यह सी के वाउट निकाल निकाल भेडर काल लें अब जैब वारा फोर्स-क इस्य-पॉइंट से पास कर रहा है। तो उसका टॉक हो गया जीरो हो गया इसका जोर्स कि तो इसका तो टॉर्क क्या हो गया इसका zero हो गया बट यह वाला force इस वाल अब्जाट को rotate करा देगा इस sense में तो टॉर्क का value कितना हो जाएगा f into l और sense क्या हो जाएगा इसका यह भी हो जाएगा clockwise क्लोकवाइज हो गया अब इसको देखो अगर मुझे टॉर्क अबाउट c लिखना है तो देखे क्या होगा टॉर्क अबाउट c में यह रोड बना लिया हमने एक फोर्स पर दे लग रहा है और एक फोर्स इस पर दे लग रहा है यह point c है यह distance कितना है आए ऐल बाइटो और यह distance कितना है आएल बाइटो तो दिखिए ची के बाट यहां हिंज मान लिया हमने यहां से अर्वेक्टर बनाया बाहर की तरफ हमने इसको एस मादिया यहां से अर्वेक्टर बनाया हमने बाहर की तरफ इसको एस घुमा दिया तो देखो यह भी clockwise यह प्रक्राइब दिखो कितना आजाएगा आर आधेट इस लवाइट टू इंटू एफ प्लस देखें दोनों का सैंज था लॉक्वाइब टू इंटू क्या होगा फ टॉर्क एफ टॉर्क एबाउट सी कितना आगया फ इंटू तो देखें टॉर्क आपने अबी निकाला पॉर्क ए निकाला बी निकाला और सी निकाला तीनों ही केस में टॉर्क वेल्यू कर से माया है और विद डारेक्शन ड़ीस इसका मतलब यह हुआ अगर बॉड़ी ट्रांसलेशनल इक बियूम में है तो आप उसके किसी भी और बहुट और बहुट है कि रहे हैं अब देखिए कोर्शन इस पर करते हैं कि देखिए माल लेते हैं एक कोई रिजेट बाड़ी है यह एक्स एक्सेस है यह वाई एक्सेस है और यह जड़ एक्सेस कि इस बाड़ी पर देखिए एक्स वाई जड़ बना दिया हमने और इस तरह की रिजेट बाड़ी है ठीक है यह ओलिजन हो है इस पर माल लेते हैं हमने एक फोर्स लगा दिया ऐसे 10 न्यूटन का ठीक है इस एक्स फोर्स लगा दिया हमने एक्स ट्वेंटी न्यूटन का ठीक है इस से यह एंगल बना रहा है यह फोर्स चलिए कोई बात नहीं है यह दे रखाया हम है और एक फोर्स लगा दिया हमने इस पर अब देखिए द्यान से और यह डिस्टेस समय रख्था है टू मीटर अब अब देखिए यह क्या है यह फोर्स लग रहा ऐसे इस पर और यह यहां से इसके बाट रोटेट होड़ा यह बाड़ी तो यहां से हमने आर वेक्टर बनाया बाहर की तो पर अधिक है और हमें दे रखाता पहले ही कि इस लाइन पे यह वाला फोर्स परपेंडिकुलर है इस कि अब फोर्स तो पाशिस ही से कर रहेैं हिंसे यृवाला फोर्स भी से पास कर रहे हो तो टॉर्क औफान जीरो टॉर्क ऑफ टु क्या हो गया जीरो टॉर्क ऑफ ट्री एफ-3-0 टॉर्क औफ टॉ आफ-2 एसक पहल कि 1020 पर्पेंडिकुलर इस टु तो टू इंटू 20 कितन सब्सक्राइब तो यह इस बॉड़ी को किस दार्ट में आगा क्लॉक वाइस नेट ऑटेंग और वाडी कितना हो जाएगा फटी नूटन के लिए नोट करिया इसको अब देखिए यह X-axis है यह Y-axis है और यह Z-axis है तीन एक्सिस बना दिये कुश्चे नहीं भी माने जो कोई बॉडी है उस पे कोई फोर्स लग रहा है F 10 Newton का At an angle of 37 degree ठीक है एक्सिस पे ऐसे लग रहा है 20 Newton का ठीक है और एक्सिस बना दिये लग रहा है ऐसे यह एंगल दे रखा में 120 Newton 30 Newton यह को इसे बॉडी होगा उस पर यह थीन फोर्स लग रहे है और यह और यह और यह नहीं है नेक्टॉक एक्टिंग बताना है तो देखिए सबसे पहले और इस हावे फोर्स लग रहा है बॉडी यह और यह से सबसे पहले हम क्या बनाएंगे आर वेक्टर वो बना दिया है यह F है तो R और F के बीच में अंगल कितना है 37 डिक्री और यह डिस्टेंस दे रखा है में 2 मीटर जहां पर यह फोर्स लगा था यहां से यह डिस्टेंस दे रखा है में 3 मीटर ठीक है अब देखिए हम से टॉर्क आफ एक वन वो जायएगा और एफ साइन आर एफ के बीच में एगर कितना है 37 अ यह इसको 30 डिग्री रेलो कितना आगा 30 डिग्री तो टॉर्क आफ से से समया एंटीं क्लॉगवाइश से टॉर्क ओफ फ्टू लिख लेते हैं तो देखिए टॉर्क ओफ फ्टू एफ्टू देखिए उसी हिंज से पास कर रहा है जिसके बाद यह बॉड़ी नोट्विट होगा तो इसके बाद इसका टॉर्क क्या हो गया जीरो रीजन लिख लोगे फोर्स आर्म पासिस थ्रू इंज गत्र पास करना टॉर्क ओफ फ्टू अब देखिए यह आर्वेक्टर है इस यहां पर फोर्स लगाए तो यहां से हमने आर्वेक्टर बनाया और यह और आफ के वीच मेंगा कितना है ट्वेंटी तो क्या होगा आर एफ साइन वेंट्वेंटी क्या होगे वल्यों आर आएगा यह तो 1545 रूट 3 और यह कौंसे से खमाया एगा यह क्लॉक्वाइस है द्वाइस में घुमाया थेक्ट है तो नेट टोर्क जो अगा तैस टॉर्क अवफ फ्टू प्लस टॉर्क अवफ तूब फ्लस टॉर्क अब थी अब देखिया आप तो में ध्यां से थे समझन और चंब होगा कि इसमें जिसकी विए इन फेर्टी फाइव रूट त्री याइड हो वाली बढ़िए तो इसको आमने कर लिया प्रूटी फाइव यूट्ट्री को को मोजिटिव मान लिया तो इसको पूट करो देंगे माइनस 10 F2 कितना है 0 प्लस 45 रूट 3 तो असर आगया हमारा 45 रूट 3 माइनस 10 न्यूटन मीटर तो तो टॉर्प में पॉजिटिव और नेगेटिव डिसाइड करना आपके हाथ में है अगर क्लॉक वाइस की वैली जादा आ रही है और क्लॉक वाइस वाले को का मान लिजिए नेगेटिव मान लिजिए खिले रहे तो आपको ये खिलेर हुआ होगा